आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। चटपट से नाश्ता बनके तैयार हो जाएगा, जिसे आप बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकते हैं या आप सुबह के नाश्ते में भी इस नाश्ते को बना के तैयार कर सकते हैं। हेल्दी होने के साथ साथ ये नाश्ता टेस्टी भी बनेगा और बिल्कुल बेसिक घर की चीज़ों से ही नाश्ता बन के तैयार हो जाएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने लिया है आधा कप पोहा। इस पोहे को हमें दो तीन पानी से अच्छे से धो लेना है। दो तीन पानी से मैंने पोहों को धो लिया है और इसे अब धुले हुए पोहों को हम डाल देंगे मिक्सर के जार में। सारे पोहे हम मिक्सर के जार में डाल देंगे। मैंने पोहों को अच्छे से दो तीन पानी से धोया है ताकि जो डस्ट होती है पोहों में वो एकदम से साफ़ हो जाए और पोहे एकदम बिल्कुल क्लियर और साफ़ हो जाए। अब इसमें मैंने डाल दिया है आधा कप सूजी और दो चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ बेसन। हमें इसका एक बैटर बना के तैयार करना है। अब इसमें हम डाल देंगे तीन चम्मच दही। दही खट्टा होगा तो भी चलेगा, फ्रेश होगा तो भी चलेगा। अब इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा पानी। दो बड़े चम्मच के बराबर मैंने इसमें पानी डाला है और इसका अच्छा सा हमें एक पेस्ट बना लेना है। ये देखिए मैंने इसका अच्छा सा पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। अब हम इस पेस्ट को किसी बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। सारा पेस्ट हम इस बोल में निकाल लेंगे और एंड में थोड़ा सा पानी हम जार में डाल के इस सारे मिश्रण को हम अच्छे से निकाल लेंगे। पानी हमें ज़्यादा नहीं लेना है, बहुत कम पानी लेना है। अगर पानी ज़्यादा डल गया तो नाश्ता अच्छा नहीं बनेगा। थोड़ा सा पानी मैं इसमें डाल रही हूँ। अब इसे अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए हमें फेंट लेना है। इसे अच्छे से हम एक साइड में चलाते हुए दो तीन मिनट के लिए फेंट लेंगे ताकि ये बैटर स्मूथ हो जाएगा और इसे दस मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। दस मिनट के बाद देखिए ये थोड़ा सा बैटर और गाढ़ा हो गया है क्योंकि सूजी और पोहे और फूल गए होंगे। अब इसमें हम डाल देंगे कुछ सब्जियां। आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग इसमें सब्जियां डाल सकते हैं। मैंने टमाटर लिए हैं, प्याज लिया है, गाजर को ग्रेट करके लिया है। प्याज और टमाटर को मैंने बारीक बारीक काट लिया है। शिमला मिर्च को भी मैंने बारीक काटा है। आप यहाँ पे लौकी भी डाल सकते हैं, आप यहाँ पे पत्ता गोभी भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम डाल रहे हैं बारीक कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा सा ये हरा धनिया। अब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच चिली फ्लेक्स। आप यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं और नमक स्वाद के अनुसार हम इसमें डाल देंगे। आप यहाँ पे थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं, वो डालने से भी नाश्ता काफ़ी टेस्टी बनता है। अब अच्छे से हमें सबको मिक्स कर लेना है। पानी इसमें हम और नहीं डालेंगे। ये देखिए ये बिल्कुल परफेक्ट बैटर हमारा नाश्ते के लिए बनके तैयार हो गया है। अब यहाँ पे मैंने गैस पे तवा गरम करना रख दिया था। तवा गरम होने के बाद गैस की फ्लेम को हमें मीडियम कर लेना है और तेल से मैंने तवे को ग्रीस कर लिया है। आप घी, बटर, तेल कुछ भी लगा सकते हैं और इस तरीके से हम छोटे-छोटे पैन केक की तरह यहाँ पे बैटर को फैलाते हुए छोटे-छोटे पैनकेक बनाएंगे। आप चाहें तो यहाँ पे एक बड़ी साइज़ का पैनकेक भी बना सकते हैं। इसे हम चीला नहीं कहेंगे, ये एक तरीके से छोटे-छोटे पैनकेक हुए जो लंच बॉक्स में भी बच्चों को दे सकते हैं, शाम की भूख में भी बच्चों को ये बना के दे सकते हैं। अब मैंने इस नाश्ते को कवर करके पाँच से सात मिनट के लिए पका लिया था। ऊपर से ड्राई होने के बाद हम इन्हें पलट देंगे।
ये ऊपर से अच्छे से ड्राई हो गए हैं। एक एक करके हम इन्हें पलट देंगे और नीचे की तरफ से भी आप तेल घी कुछ भी लगा के इन्हें सेक सकते हैं। हेल्दी होने के साथ साथ ये नाश्ता टेस्टी भी बनेगा। बहुत ही कम तेल में हम इस नाश्ते को बना के तैयार करेंगे। सब्जियों का इस्तेमाल तो हमने इसमें किया ही है और इसको हम सूजी और बेसन से बनाया है और थोड़े से पोहों से, तो ये नाश्ता हेल्दी तो हुआ ही और हेल्दी होने के साथ साथ टेस्टी भी। तो दोनों तरफ से मैंने इस नाश्ते को अच्छे से सेक लिया है। देखिए इसका कलर भी अच्छा आया है। बाहर से ये क्रिस्पी कर सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा सेकना हो तो आप थोड़ा ज़्यादा सेक के इसे क्रिस्पी बना सकते हैं। ये देखिए हमारे छोटे-छोटे पैनकेक कहें या छोटे-छोटे चीले चाहें वो बन के तैयार है। आप इस नाश्ते को चटनी, सॉस, चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बिना चटनियों के भी ये नाश्ता बहुत ही अच्छा लगेगा। इस नाश्ते को आप शाम को डिनर के लिए भी बना के तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए दोनों तरफ से मैंने नाश्ते को अच्छे से सेक लिया है। इतने बैटर में से मैंने आठ पैनकेक बना के तैयार किए थे। ये देखिए कलर भी बहुत प्यारा आया है इनका, खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट ये बन के तैयार हुए हैं। बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट ये नाश्ता बन के तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे इसी तरह की नई हेल्दी और टेस्टी recipe के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आज हम बनाने वाले हैं बिल्कुल एक कप सूजी से बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता। इस नाश्ते को हम हेल्दी और बहुत ही स्वादिष्ट बनाएंगे, झटपट से तैयार हो जाएगा, बनाने में ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है और सुबह की भागदौड़ में भी आप जल्द से ये नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। तो मैंने इसके लिया है एक कप सूजी, बारीक या मोटी कोई भी सूजी आप ले सकते हैं। एक कप सूजी ली है, उसी के साथ मैंने लिया है यहाँ पे वन फोर्थ कप चावल का आटा। अगर चावल का आटा आपके पास नहीं है तो यहाँ पे आप बेसन भी यूज़ कर सकती हैं। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ कुछ बारीक कटी हुई सब्जियाँ। मैंने प्याज, शिमला मिर्च, पत्ता गोभी और टमाटर, गाजर ये सब सब्जियाँ ली हैं। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कोई भी सब्जी जैसे लौकी हो, गोभी हो, आप कुछ भी इसमें डाल सकते हैं। ये सारी सब्जियाँ डालने से ही नाश्ता बहुत ही हेल्दी बनेगा और जल्दी से तो ये बनने ही वाला है। ज़्यादा से ज़्यादा हमें इसे बनाने में 10 से 15 मिनट लगेंगे। सुबह जल्दबाजी में हम ये नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। अब मैंने इसमें डाल दी है बारीक कटी हुई हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे अब मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच जीरा, कच्चा जीरा डाला है मैंने यहाँ पे। एक चम्मच मैंने इसमें डाल दिए सफ़ेद वाले तिल। और अब इसमें डाल देंगे हम आधा चम्मच नमक। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग हम डाल देंगे। और आधा चम्मच ही मैं यहाँ पे चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ, यानी कुटी हुई लाल मिर्च। आप यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप दही।
आधा कप दही डाला है मैंने और आधा कप ही हम इसमें पानी डालेंगे। पहले हम ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालेंगे। और इस बैटर में हमने सब्जियाँ पहले से ही इसलिए डाल दी है ताकि अगर सब्जियों से भी जो पानी रिलीज़ होगा उससे ये बैटर आराम से गीला हो जाएगा। अगर पानी की ज़रूरत होगी तो आगे हम इसमें पानी डालेंगे, अभी इसमें हम ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। और आधा कप दही, आधा कप पानी डालने के बाद अच्छे से इन सबको मिक्स कर देंगे। ये देखिए बैटर की कंसिस्टेंसी हम बाद में एडजस्ट करेंगे, अभी केवल हमें इन्हें सब्जियों और सूजी को मिक्स कर देना है ताकि सूजी फूल जाए। और इसे मिला करके हम 10 से 15 मिनट के लिए ढक देंगे ताकि ये बैटर अच्छे से एडजस्ट हो जाएगा। चावल का आटा और सूजी है वो भी अच्छे से फूल जाएंगे। अब इसे ढक के हम रख देते हैं 15 मिनट के लिए ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। सुबह की भागदौड़ में झटपट से नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। और बड़ी बात यह है कि ये नाश्ता हेल्दी है। हम इस नाश्ते को ज़्यादा तेल में फ्राई नहीं करेंगे, बहुत ही कम तेल में हम इस नाश्ते को बना के तैयार करेंगे। इस नाश्ते को सुबह जल्दी बनाने के लिए आप सब्जियों को रात में ही काट के रख सकते हैं। अब 15 मिनट के बाद मैं इसे चेक कर रही हूँ, ये गाढ़ा है इसलिए इसमें मैंने आधा कप पानी और डाल दिया है। और आधा कप पानी डालने के बाद अच्छे से इसे चला लेंगे। इस बैटर की कंसिस्टेंसी इस तरीके से होनी चाहिए, देखिए बिल्कुल इस तरीके की कंसिस्टेंसी बैटर की होनी चाहिए, न इसे गाढ़ा होना चाहिए और न ही इसे पतला। अब मैं इसमें डाल रही हूँ one four teaspoon baking soda. आप चाहे तो यहाँ पे इनो भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने बेकिंग सोडा डाला है और थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से चला देंगे। बेकिंग सोडा डालने से ये नाश्ता बहुत ही फ्लफ़ी बनेगा। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है एक पैन। आप पैन, कढ़ाई, तवा कुछ भी ले सकते हैं। उसमें मैंने थोड़ा सा तेल लगा दिया है। अब दो बड़े चम्मच भर के हम इसमें बैटर डाल देंगे। हमें इसे ज़्यादा पतला नहीं करना है, मोटा-मोटा ही हम इसे पकाएंगे। ये देखिए मैंने दो चम्मच भर के बैटर डाल दिया है। गैस की फ्लेम को लो रखा है और लो फ्लेम पे मैंने इसे ढक के तीन से चार मिनट के लिए पका लिया है। ऊपर से अच्छे से ये ड्राई हो गया है। देखिए इस तरीके से ऊपर से ड्राई होने के बाद ही हम इसे पलटेंगे। अब थोड़ा सा तेल, घी, बटर जो भी आप लगाना चाहें इस पे लगा सकते हैं। अगर बटर या घी लगाएंगे इस नाश्ते का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। बिल्कुल ज़रा सा ही मैंने इसमें घी लगाया है। ये देखिए नाश्ते का कलर आप देख सकते हैं, अच्छे से ये दोनों तरफ से पक गया है। ये देखिए बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कलर इसका आ गया है। इसी तरीके से हम तवे पे भी बना सकते हैं। मैं आपको दूसरा तरीका दिखा रही हूँ। तवे पे मैंने थोड़ा सा तेल लगा दिया है। अब इस तरीके से छोटा-छोटा सा हम पैनकेक बना के इसमें तैयार कर सकते हैं। इसे भी कवर करके मैंने दो मिनट के लिए पका लिया था। अब दो मिनट के बाद हम इसे पलट देंगे। अब इस पे तेल घी आप कुछ भी लगा सकते हैं।
छोटे छोटे बनाना चाहें तो आप इस तरीके से छोटे पैनकेक भी बना सकते हैं। आप बड़ा बनाना चाहें तो कढ़ाई या बड़े पैन में बड़े पीसेस भी इसके बना सकते हैं। देखिए अच्छे से ये भी पक गया है। इस नाश्ते को आप झटपट से बना के तैयार करें। शाम के टाइम में भी इसे आप जल्दी से बना सकते हैं। आप इसे रात को डिनर में भी ले सकते हैं, क्योंकि ये नाश्ता हेल्दी होने के साथ साथ टेस्टी भी है और झटपट से ये बनके तैयार भी हो जाएगा। इसी तरीके से मैंने ये दूसरा बड़ा पैनकेक भी बना लिया है। ये देखिए, ये दोनों बड़े पैनकेक मैंने बना लिए हैं। मैंने छोटे भी चार से पाँच पैनकेक बनाए थे इसके। चावल के आटे और सूजी से हेल्दी नाश्ता ये बनके तैयार है। इसे आप चटनी, सॉस के साथ, नारियल की चटनी के साथ या चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये नाश्ता बाहर से क्रिस्पी, अंदर से एकदम सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनता है। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। यह नाश्ता आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी बना के दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे फिर इस तरीके की नई हेल्दी और टेस्टी recipe के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।